हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? My name is Sarvesh Singh, welcome to you my class. जो स्टूडेंट्स हमारा क्लास अटेंड करते हैं, जो लोग हमारा चैनल देखते हैं, वो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब भी कर लें, लाइक भी कर लें, शेयर भी कर लें, बेल आइकन का भी बटन दबा लें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंचता रहे। तो ध्यान दीजिए, आज का टॉपिक क्या है? ECG। कितना मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। तो ध्यान दीजिए कंपटीशन वाले स्टूडेंट्स, ECG क्या होता है, किसे कहते हैं ECG। अगर इसे शॉर्टकट शब्दों में कहना चाहें, जो ह्यूमन बींग्स के अंदर हार्ट की संरचना होती है, हृदय की संरचना होती है, जिसके अंदर एट्रियम एंड वेंट्रिकल पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? एट्रियम, एट्रियम होते हैं एंड वेंट्रिकल होते हैं, या कह सकते हैं आलिंद और निलय होते हैं। इनकी गतिविधियों का तरंगों के माध्यम से ट्रेस कर लेना, रिकॉर्ड कर लेना ECG कहलाता है। या कह सकते हैं जो आलिंद होते हैं, निलय होते हैं, उनके अंदर जो क्रियाएं होती हैं उनको तरंगों के माध्यम से रिकॉर्ड कर लेना क्या कहलाता है? ECG कहलाता है। तो ध्यान दीजिए, जो हार्ट की संरचना होती है, हृदय की संरचना होती है, उसमें कितने चैम्बर होते हैं? उसमें चार चैम्बर होते हैं, चार कोष्ठक होते हैं, दो आलिंद होते हैं और दो निलय होते हैं। इधर वाला पोर्शन राइट होता है, राइट एट्रियम, दायां आलिंद, राइट सॉरी लेफ्ट एट्रियम, बायां आलिंद, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल। तो दायां आलिंद, बायां आलिंद, दायां निलय, बायां निलय, यानी चार चैम्बर हार्ट की संरचना के अंदर होते हैं, चार कोष्ठक पाए जाते हैं। अब होता क्या है, यदि हृदय की संरचना के नज़दीक, अगर हार्ट की संरचना के समीप किसी विशेष स्थल पर इलेक्ट्रोड के लिए जोड़ दिया जाए, इलेक्ट्रोड के लिए जोड़ दिया जाए, तो होता क्या है, हृदय की संरचना के अंदर जो संकुचन की क्रिया होती है, उस समय हृदय की संरचना के अंदर जो संकुचन की क्रिया होती है, उस समय जो दायां आलिंद होता है, यहाँ पर क्या पाया जाता है, क्या लगा होता है, ऐसे नोड लगा होता है। क्या लगा होता है? ऐसे नोड लगा होता है। इस ऐसे नोड के माध्यम से विद्युत विभव उत्पन्न होता है, प्रोड्यूस होता है। और ये विद्युत विभव कहाँ पहुँचता है? कहाँ पहुँचता है? हृदय के अंदर जो फाइबर पाए जाते हैं, जो तंतु पाए जाते हैं, उनके अंदर प्रवेश कर जाता है। इन तंतुओं के माध्यम से हृदय के अंदर जो मांसपेशियां होती हैं उनके अंदर प्रवेश कर जाता है। या कह सकते हैं जब ऐसे नोड के माध्यम से विद्युत विभव उत्पन्न होता है तो वो विद्युत विभव तंतुओं के माध्यम से कहाँ पहुँचता है? मांसपेशियों के अंदर पहुँचता है, जिससे हृदय सिकुड़ना प्रारंभ कर देता है, संकुचन क्रिया करना प्रारंभ कर देता है। तो इन सारी चीज़ों का भी मापन किया जा सकता है। जिस यंत्र के माध्यम से मापा जाता है उसे क्या कहते हैं? उसे इलेक्ट्रो, उसे इलेक्ट्रो कार्डियोग्राम कहा जाता है। उसे इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम कहा जाता है। इस यंत्र के माध्यम से उसे मापा जाता है। अब जो हार्ट की संरचना होती है, हृदय की संरचना होती है, या कह सकते हैं हृदय के अंदर जो कार्डियक साइकिल होती है, जो एक धड़कन होती है, उस कार्डियक साइकिल के अंदर दो अवस्थाएँ आती हैं। एक कौन सी अवस्था आती है? सिस्टोलिक, नाम आपने सुना होगा। एक सिस्टोलिक की अवस्था होती है, दूसरी डायस्टोलिक की अवस्था होती है। डायस्टोलिक की अवस्था होती है। सिस्टोलिक किसे कहा जाता है? सिस्टोलिक प्राकुंचन के लिए कहते हैं, ओके। और डायस्टोलिक की क्रिया, इसे क्या कहा जाता है? इसे अनुशिथिलन कहा जाता है, ओके। इसे कंपटीशन वाले स्टूडेंट्स नोट भी कर सकते हैं, इसे अनुशिथिलन कहा जाता है। मैंने बैक वीडियो में सिस्टोल या प्राकुंचन के विषय में मैंने बता दिया है, डायस्टोलिक या अनुशिथिलन के विषय में भी मैंने बता दिया है, लेकिन फिर भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा। जो सिस्टोलिक होता है, इस फेज में क्या होता है, इस क्रिया में क्या होता है? जो हार्ट की संरचना होती है, जो हृदय की संरचना होती है, उसके अंदर होता क्या है? उसके अंदर सिकुड़ने की क्रिया होती है, वो सिकुड़ता है। जब हृदय की संरचना सिकुड़ती है तो वो क्रिया क्या कहलाती है? सिस्टोलिक क्रिया कहलाती है। और जब हृदय की संरचना फूलती है या फिर उसका आयतन बढ़ता है तो वह क्रिया कौन सी कहलाती है? डायस्टोलिक की क्रिया कहलाती है, जिसे अनुशिथिलन कहा जाता है। तो ये दोनों क्रियाएं हार्ट के अंदर होती हैं। ये क्रियाएं कहाँ होती हैं? आलिंद और निलय के अंदर होती हैं, एट्रियम एंड वेंट्रिकल के अंदर होती हैं। तो ध्यान दीजिए, टॉपिक क्या था? ECG. अब होता क्या है, जब इस ऐसे नोड के माध्यम से विद्युत विभव प्रवेश करता है तंतुओं के अंदर, तंतुओं से मांसपेशियों के लिए एक्टिव करता है, प्रेरित करता है संकुचन क्रिया के लिए या फिर सिकुड़ने की क्रिया के लिए, तो हृदय के अंदर जो आलिंद होते हैं, क्या होता है? आलिंद होते हैं और निलय होते हैं, इनके अंदर कुछ परिवर्तन आ जाता है। इनके परिवर्तनों को किसी कागज़ पर ट्रेस कर लिया जाता है, रिकॉर्ड कर लिया जाता है, उसी रिकॉर्ड के लिए ECG कहा जाता है। ओके, समझ में आया होगा।
तो फिर से ध्यान दीजिए, होता क्या है, जो इस ऐसे नोड के माध्यम से हार्ट की संरचना के अंदर विद्युत विभव प्रवेश करता है, ये विद्युत विभव कहाँ पहुंचता है? तंतुओं के अंदर पहुंचता है, तंतुओं के माध्यम से मांसपेशियों के अंदर पहुंचता है। अब इन मांसपेशियों के माध्यम से संकुचन क्रिया होती है हृदय के अंदर। संकुचन क्रिया होती है तो इसके अंदर दो क्रियाएं होती हैं, एक प्राकुंचन और दूसरी अनुशिथिलन, जिसमें आलिंद और निलय के अंदर कुछ परिवर्तन आते हैं और उस परिवर्तन के लिए किसी कागज़ पर ट्रेस कर लिया जाता है, रिकॉर्ड कर लिया जाता है, जिसे ECG कहा जाता है। अगर हम एक नॉर्मल या कह सकते हैं एक आइडियल या फिर एक ऐसे ECG की बात करते हैं जिसे आदर्श ECG कहा जाता है, तो वो आदर्श ECG में क्या आता है, तो ध्यान दीजिएगा। एक आदर्श ECG की अगर हम बात करते हैं तो उसमें क्या आता है, एक आदर्श ECG के अंदर तीन प्रकार की वेव्स होती हैं। कौन-कौन सी वेव्स होती हैं? एक पी वेव होती है, दूसरी क्यू आर एस वेव होती है और एक टी वेव होती है। ओके, तो एक आदर्श ECG के अंदर कौन-कौन सी वेव्स होती हैं? एक पी वेव होती है। कौन सी वेव होती है? पी वेव होती है। ओके, दूसरी वेव कौन सी होती है? क्यू आर एस, ये वेव होती है। इस वेव के लिए कॉम्प्लेक्स भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कॉम्प्लेक्स। इसे कॉम्प्लेक्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि क्यू आर एस ये तीनों वेव्स इकट्ठी होकर के एक वेव का निर्माण करती हैं, इसी वजह से इसे क्या कहा जाता है? कॉम्प्लेक्स वेव कहा जाता है। ओके, जो तीसरी होती है उसे टी वेव कहा जाता है। क्या बोला जाता है उसे? टी वेव उसे कहा जाता है। इन वेव्स के माध्यम से आलिंद और निलय की संरचना को ट्रेस करना ही या उसे रिकॉर्ड करना ही ECG कहलाता है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर किस तरीके से इसको रिकॉर्ड तैयार किया जाता है। कंपटीशन वाले स्टूडेंट्स इसे नोट भी कर सकते हैं। ये एक स्केल मान लीजिएगा, ये एक स्केल है। ये कौन सा स्केल होता है? ये टाइम का स्केल होता है। टाइम के लिए रिप्रेजेंट सेकंड से किया जाता है। ओके, और ये क्या है? ये वोल्टेज है, ये वोल्टेज का ये स्केल लगा हुआ है। ओके, अब होता क्या है, इसमें कौन-कौन सी वेव्स प्रोड्यूस होती है? पी, दूसरी क्यू आर एस जिसे कॉम्प्लेक्स वेव कहा जाता है, तीसरी टी वेव होती है। तो जब ऐसे नोड के माध्यम से हार्ट की संरचना के अंदर विद्युत विभव प्रवेश करता है तो उसमें आलिंद और निलय के अंदर परिवर्तन होते हैं, वो परिवर्तन इन वेव्स के माध्यम से प्रदर्शित होता है। तो ध्यान दीजिए, विद्युत विभव जैसे ही प्रवेश करता है वैसे ही ये वेव्स का बनना शुरू हो जाता है।
ओके, अब ये वाली जो वेव है इसे क्या बोलते हैं? पी वेव इसे कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? पी वेव इसे कहा जाता है। और ये क्यू वेव हो गई, ये आर वेव है, ये एस वेव हो गई और ये वेव टी हो गई है। ओके, तो ध्यान दीजिएगा। अब जो पी वेव है, पी वेव क्या प्रदर्शित करता है? पी वेव आलिंद के अंदर कितना संकुचन हुआ है, ये पी वेव क्या प्रदर्शित करता है कि आलिंद के अंदर कितना संकुचन हुआ है, उसे ये प्रदर्शित करने का काम करता है पी वेव। और जो क्यू आर एस वेव है ये क्या प्रदर्शित करती है? निलय की संरचना के अंदर कितना संकुचन हुआ है उसे प्रदर्शित करने का काम करती है। और जो ये टी वेव है ये पुनः फिर दोबारा से निलय की संरचना में कितना संकुचन हुआ उसके लिए प्रदर्शित करने का काम करती है, या फिर कह सकते हैं पोलराइजेशन की क्रिया के लिए ये वेव्स प्रदर्शित करती है। पी वेव एट्रियम के अंदर पोलराइजेशन के लिए प्रदर्शित करती हैं, क्यू आर और एस वेव्स होती हैं ये वेंट्रिकल के अंदर पोलराइजेशन के लिए प्रदर्शित करती हैं, और जो टी वेव होती है पुनः वेंट्रिकल के अंदर पोलराइजेशन के लिए प्रदर्शित करने का ये वर्क करती है। अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो ये पी वेव है, इस पी वेव में कितना टाइम लगा है? 0.1 सेकेंड। यानी जो हृदय के अंदर एट्रियम होते हैं उनके अंदर संकुचन क्रिया में या उसके पोलराइजेशन में कितना टाइम लगा है, या उसके संकुचन में कितना टाइम लगा है? 0.1 सेकेंड। नोट कर सकते हैं कंपटीशन वाले स्टूडेंट्स। तो पी वेव को बनने में उसे कितना टाइम लगा है? 0.1 सेकेंड। ओके, अब इधर क्यू वेव, आर और एस थ्री वेव्स मिलकर के एक कॉम्प्लेक्स वेव बनाती हैं। इसमें कितना समय लगता है? 0.3 सेकेंड का समय लगता है। इसे भी आप लोग नोट कर सकते हैं कितना टाइम लगता है, 0.3 सेकेंड का ये टाइम लगता है। ओके, तो इस तरीके से ये आलिंद के अंदर होने वाली गतिविधि के लिए पी वेव दर्शाती है, और जो क्यू आर एस है ये निलय के अंदर होने वाली गतिविधि के लिए वेव्स दर्शाती हैं। ये टी वेव है ये पुनः फिर निलय के अंदर होने वाली जो गतिविधि होती है उनको दर्शाने का ये काम करती है। अब होता इसके अंदर क्या है, तो अभी आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये सीधी डायरेक्शन में ये वेव्स चली गई है, फिर इसके बाद में ये नीचे आई है, फिर ऊपर गई है, फिर नीचे आई है, फिर ऊपर गई है, फिर एक सीधी लाइन में ये चली गई वेव्स। ये, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या प्रदर्शित करता है? ये प्रदर्शित करता है इंटरवल, विश्राम की अवस्था के लिए प्रदर्शित करता है।
मैंने अभी आपको बताया था कि पी वेव्स क्या प्रदर्शित करती है, आलिंद की संरचना में कितना संकुचन हुआ है, कितना polarization हुआ है, उसके लिए प्रदर्शित करती है ये पी वेव्स। लेकिन इसके बाद में कुछ समय के लिए सीधी डायरेक्शन में ये वेव जाती है, ये इसके इंटरवल का समय होता है, ये इसके विश्राम का समय होता है। ये कितना समय होता है विश्राम का? 0.1 सेकेंड का टाइम होता है इसके विश्राम का। इसे भी नोट कर सकते हैं आप लोग। ओके, इसी तरीके से इसके बाद में इन वेव्स के बनने में कितना टाइम लगता है? 0.3 सेकेंड का टाइम लगता है, जिसे कॉम्प्लेक्स वेव कहा जाता है। अब यहाँ पर भी एक सीधी डायरेक्शन में ये वेव्स चली गई है, सीधी रेखा में, तो ये वेव्स क्या दर्शाती है? ये भी एक इंटरवल के लिए प्रदर्शित करती है, विश्राम की अवस्था के लिए प्रदर्शित करती है। इसका टाइमिंग स्केल कितना होता है? 0.1 सेकेंड का होता है। कितना होता है? 0.1 सेकेंड का होता है। इसे भी आप लोग नोट कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये टाइम भी दर्शाता, दर्शाया जाता है। तो अगर हार्ट की संरचना में, अगर हृदय की संरचना में कोई प्रॉब्लम आ जाती है, या कह सकते हैं जो एट्रियम की संरचना होती है, वेंट्रिकल की संरचना होती है, अगर ये संरचना अच्छे ढंग से वर्क नहीं करती हैं, अगर ये संरचनाएं अच्छे ढंग से कार्य नहीं करती हैं, तो हमें किसके माध्यम से पता चलता है? इसी ECG के माध्यम से पता चलता है। यहाँ पर जो ये वेव है, पी वेव है, ये क्या हमें प्रदर्शित करती है, क्या बताती है हमें? आलिंद की संरचना क्या ठीक से वर्क करती है या नहीं करती है? ये क्यू आर एस है, ये क्या हमें दर्शाती है वेव्स? ये वेव्स हमें ये बताती है कि निलय की संरचना ठीक से वर्क करती है या नहीं करती है। अगर ठीक से वर्क नहीं करती है, कभी-कभी आपने देखा होगा जो पेशेंट बिल्कुल अंतिम क्षणों पर होता है, अंतिम पायदान पर होता है, या पूरी तैयारियां कर लेता है ऊपर जाने के लिए, तो उसके अंदर जो इलेक्ट्रोड लगा दिए जाते हैं तो हार्ट की संरचना किस तरीके से वो उसके अंदर वेव से दिखाई देती है हमें, बिल्कुल इस तरीके से सीधी रेखा के रूप में। यानी हार्ट की संरचना के अंदर एट्रियम एंड वेंट्रिकल दोनों ने काम करना बंद कर दिया है। इस तरीके से वेव्स प्रदर्शित होती है वहाँ पर। तो हमें ये पता चलता है कि एट्रियम एंड वेंट्रिकल जो हैं वो किस तरीके से काम करते हैं। अगर ये ठीक से काम नहीं करते हैं, इन वेव्स के माध्यम से पता चल जाता है। अगर ये ठीक से काम नहीं करते हैं तो उसका ट्रीटमेंट होता है। ओके, तो हो सकता है आपके लिए समझ में आया हो। तो इस तरीके से पी क्यू आर एस और टी वेव्स के माध्यम से इनको रिकॉर्ड कर लेना, इनको ट्रेस कर लेना क्या दर्शाता है, या कह सकते हैं आलिंद एवं निलय की संरचना में जो परिवर्तन होते हैं उन्हें P Q R S T waves के माध्यम से रिकॉर्ड कर लेना या उसको ट्रेस कर लेना ही ECG की क्रिया कहलाती है। ओके, आप लोगों के समझ में आया होगा। जो स्टूडेंट्स हमारा ये चैनल देखते हैं वो इसे सब्सक्राइब भी कर लें, लाइक भी कर लें, शेयर भी कर दें, बेल आइकन का भी बटन दबा लें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंचता रहे। Thank you.